नमस्ते फ्रेंड्स, मैं NileshUjjainkar, income tax related और एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम समझेंगे Income Tax के पोर्टल पर bank account कैसे अपडेट करें और bank account को प्री वैलिडेट कैसे करें। इसके लिए आपको Income Tax portal पर लॉगिन कर लेना होगा और लॉगिन करने के बाद यहाँ अपडेट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ माय bank account वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ हमें हमारा bank account ऐड करना होगा, तो उसके लिए यहाँ Add bank account के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ bank account number एंटर करना है। फिर से यहाँ bank account number कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ अकाउंट होल्डर टाइप सिलेक्ट करना है, प्राइमरी है या जॉइंट है। उसके बाद यहाँ आईएफएससी कोड एंटर करना है। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ वैलिडेट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ मैसेज आ चुका है सबमिटेड सक्सेसफुली, इसे क्लोज करना है। आप देख सकते हैं यहाँ हमारा अकाउंट नंबर अपडेट हो चुका है और यहाँ वैलिडेट लिख कर आ चुका है। तो अब हमारा bank account यहाँ प्री वैलिडेट हो चुका है। अगर आपने bank account number अपडेट किया है लेकिन यहाँ वैलिडेट लिखकर नहीं आया है तो आपको यहाँ इन तीन डॉट्स के ऊपर क्लिक करना होगा और यहाँ एक ऑप्शन है रीवैलिडेट वाला, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपका bank account वैलिडेट हो जाएगा। तो ये थी प्रोसेस Income Tax के पोर्टल पर bank account कैसे प्री वैलिडेट करें, कैसे ऐड करें। आशा करता हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको यूजफुल लगी हो। अगर इस वीडियो की जानकारी आपको यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।